नमस्ते, आप सबका welcome है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मीठे मीठे मावा समोसा। आपने आलू के, मटर के, सभी के समोसे खाए होंगे, पर ये जो मावा समोसा होते हैं ना, इसकी बात ही कुछ अलग होती है। एकदम खस्ता खस्ता और अंदर से ये बढ़िया सा मीठा मीठा मावा। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले हम आटा गूंदेंगे, तो उसके लिए मैंने एक बर्तन में डाल दिया है दो कप भरकर मैदा, और इसी के साथ इसके अंदर हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मैदे के अंदर अच्छे से मिक्स करना है। देखिए खस्ता समोसे बनाने हैं ना, तो इसका जो आटा है ना उसमें अच्छा मोयन होना चाहिए। तो इस तरह से अभी आप देखिए मैंने एक बड़ा चम्मच डाला था, फिर से मैंने एक बड़ा चम्मच यानी कि दो बड़े चम्मच मैंने इसके अंदर घी डाला है और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तब तक इसे मिक्स करना है। देखिए इस तरह से हो जाए ना, बंद रहा है, फिर इस तरह से हो रहा है, ऐसा होता आटा हो जाए ना तब तक आपको करना है। फिर थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालना है और आटा गूंदना है। तो ये जो मीठे समोसे है ना, उसके लिए जो आटा है ना वो सख्त आटा होना चाहिए। अब देखिए उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना पड़ेगा। अगर आप एक साथ ही पानी डाल देते हैं तो उससे क्या होगा ना, कई बार हमारा बिरयानी में ज़्यादा पानी डल जाता है और आटा नरम हो जाता है और फिर समोसे अच्छे नहीं बनते हैं। तो इस बात का हमेशा ध्यान रखें, जब भी कोई भी तरह के समोसे कचौरी आप बना रहे हैं तो उसके लिए जो आटा है ना वो सख्त होना चाहिए। जैसे आप गूंद रहे हो ना, यानी कि तो आपके हाथों पर दम यानी कि प्रेशर लगना चाहिए, इतना सख्त आटा होना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने आटे को गूंद लिया है। अब हम थोड़ा सा इसके ऊपर तेल लगाएंगे और इसे हम फिर से अच्छे से इस तरह से मसल लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से मैंने आटे को मसल लिया है और इसे ढककर हम पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे। उसके बाद यहाँ पर मैंने ले लिए कुछ मिठाइयाँ और मावा। ये सारी चीज़ें हैं, आप चाहें ना तो कोई एक भी मिठाई ले सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। मैंने खूब सारी मिठाइयाँ ली है जो मेरे पास थी और ये मीठा मावा ले लिया। आप चाहे तो सिर्फ मावा भी ले सकते हैं। इसे ढककर हम पीस लेंगे। जो भी आपके घर पे मिठाइयाँ हो या फिर आप मीठा मावा ले लीजिए। अब यहाँ पर मैंने इसे पीस लिया। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ और इसका फ्लेवर बढ़ाने के लिए किशमिश, और अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ हनी यानी कि शहद, एक बड़ा चम्मच जितनी डाली है। इससे अच्छा स्वाद भी आता है और ये मावे के अंदर ना बाइंडिंग भी आ जाएगी। तो दो काम हो जाएंगे। किशमिश के जगह पर आप बादाम और काजू भी डाल सकते हैं। मैंने सिर्फ किशमिश डाली है, अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो हमारी समोसे में डालने के लिए मावे की स्टफिंग तैयार है। अब इसके हम ना देखिए इस तरह से छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे।
इस तरह से छोटे छोटे बॉल्स बना लीजिए। उसके बाद यहाँ पर समोसे को तलने के लिए मैंने तेल गरम करने रख दिया। उसके लिए हमें हल्का गरम तेल चाहिए, इसे धीमी आंच पर ही गरम करने रखिएगा। और आटे को भी पाँच से दस मिनट हो गए तो इसे हम अच्छे से मसल लेंगे। अब इसमें से थोड़ा सा आटा लेकर इसकी हम लोई बना लेंगे एक इस तरह से बड़ी सी। और अब एक ना समोसे की मैं अलग तरीके से बता रही हूँ बेलने की स्टाइल। आप इस तरह से भी बना सकते हैं। बड़ी सी लोई पर मैदा छिड़क लीजिए और इसे रोटी की तरह बेल लेना है। ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा मोटा भी नहीं होना चाहिए। तो बस जैसे हम रोटियां बेलते हैं ना, पर ये बड़ी सी रोटी आपको बेलनी है। देख सकते हैं ना ही ज़्यादा पतली है ना ही ज़्यादा मोटी है। अब हमें एक नाइफ़ यानी कि चाकू ले लेना है और इसकी मदद से जैसे हम पिज़्ज़ा के स्लाइस कट करते हैं ना, वैसे ही हमें कट करना है। पर इसे चार करने के बाद भी ना और इसके अंदर भी आपको कट्स लगाने हैं इस तरह से। अब ये जो मावे के स्टफिंग के बॉल बने हुए थे ना, बस एक एक के ऊपर आपको स्लाइस के ऊपर रख देना है। उसके बाद किनारों पर आपको लगा लेना है हल्का सा पानी। और ये जो बच देख सकते हैं, ये जो तीन किनारे ना एक दूसरे से जोड़ते हुए इसे साइड से अच्छे से इस तरह से पैक कर लीजिए। तो ये बहुत ही इजी है। अब देखिए मैं आपको एक और भी बता देती हूँ। देखिए ये पूरी स्लाइस है, आपने बीच में ये मावा रख दिया, मावे का बॉल। इसके जो किनारे हैं ना उस पर आप हल्का हल्का पानी लगा ले और तीनों किनारों को एक दूसरे से जोड़ते हुए साइड से पैक कर ले। तो ये एक आसान सा स्टेप है। जैसे अगर आपको वो समोसे नहीं समझ में आ रहे तो ऐसे भी आप फोल्ड कर सकते हैं। हल्के गरम तेल में ही आपको समोसे डालने हैं। अगर तेज़ गरम तेल में आप डाल देते हैं तो इसके ऊपर बबल्स हो जाएंगे और वो खाने में अच्छे नहीं लगते हैं। इसे बिल्कुल धीमी आंच में ही आपको फ्राई करना है, यानी कि तलना, एकदम ये सुनहरा कलर आ जाए, खस्ता हो जाए तब तक। आपको लगे हल्का हल्का फ्राई शुरू होना हो गया है समोसा तो आप आंच को मध्यम कर सकते हैं, यानी समझ लीजिए धीमी आंच से लेके मध्यम आंच के बीच में ही आपको समोसे को तलना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसी तरह से मैंने ये सारे समोसे कर लिए और आप देखिए कितने ये बढ़िया लग रहे हैं। देख सकते हैं बहुत ही, और खाने में तो क्या बताऊँ इतने टेस्टी लगते हैं ना जिसकी कोई हद नहीं है। बनाना भी काफ़ी सिंपल है और कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है तो आप ये बना सकते हैं। लीजिए तैयार है एकदम खस्ता खस्ता, अंदर से मावे से भरपूर मीठे मीठे रसीले ये मावा के बढ़िया से समोसे। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कैसी लगी रेसिपी। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.